मित्रों, कुछ दर्शक बार बार लिख रहे हैं कि मैं अकबर की हिंदू स्त्रियों पर एक वीडियो बनाऊं। इन दर्शकों से मेरा अनुरोध है कि वे इस धारावाहिक की पिछली कड़ियों को क्रमबद्ध देख लें। अकबर ने जब जिस स्त्री से विवाह किया, उसकी चर्चा अलग अलग कड़ियों में की गई है। एपिसोड संख्या बावन एवं साठ में अकबर की कई हिंदू स्त्रियों की चर्चा की गई है। पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि अकबर ने ईस्वी 1574 में अपने शासन में कुछ बड़े बदलाव किए। गुजरात के प्रांतपति मुजफ्फर खां को आगरा बुलाकर उसे प्रधानमंत्री बना दिया तथा raja todarmat को उसके नीचे वित्त मंत्री बनाया। मुल्ला बदायूनी लिखता है कि उसी वर्ष अकबर के आदेश से आगरा से अजमेर जाने वाली सड़क पर एक भव्य मदरसा तथा एक ऊंचा एवं भव्य महल बनाया गया ताकि अकबर आगरा से अजमेर जाते समय इस महल में पड़ाव कर सके। यहाँ बदायूनी का मदरसे से आशय सराय से होना चाहिए। अकबर ने आगरा से अजमेर के बीच प्रत्येक एक कोस पर मजबूती से गढ़ा एक स्तंभ लगवाने के आदेश दिए। ये स्तंभ गोल मीनार की शक्ल में बनाए गए थे, जो आधार पर चौड़े तथा शिखर पर पतले थे। देखने में ये बेडौल थे तथा इन स्तंभों पर उन हजारों हिरणों, बारह सिंगों एवं अन्य पशुओं के सींग लगवाए गए, जिन्हें अकबर तथा उसके अमीरों ने शिकार करके मार डाला था। ये स्तंभ अथवा मीनारें वर्तमान समय में सड़कों पर लगाए जाने वाले मील के पत्थर अर्थात माइल स्टोन्स की तरह कार्य करते थे। इनमें से अधिकांश स्तंभ अब नष्ट हो चुके हैं। फिर भी कुछ स्तंभ आज भी देखे जा सकते हैं, जिनमें से एक स्तंभ जब अजमेर की तरफ से जयपुर नगर में प्रवेश करते हैं तो अच्छी अवस्था में खड़ा हुआ दिखता है। इस मीनार पर लगे सींगों के निशान तो अब मिट गए हैं तथा उस पर सीमेंट का प्लास्टर करके भूरे रंग से पोत दिया गया है। मैंने आगरा से जयपुर के बीच में भी अपने बचपन में इनमें से कुछ स्तंभों को देखा था, किंतु अब उनमें से एक आध ही दिखाई देते हैं।
शहंशाह के आदेश से इन मीनारों अर्थात स्तंभों के पास कुएँ खुदवाए गए। बाद में इन मीनारों के पास उद्यान लगाने एवं यात्रियों के लिए सराय बनाने के भी निर्देश दिए गए। अकबर के आदेश से निर्मित एक सराय आज भी अच्छी अवस्था में खड़ी है। इस समय अकबर को अपना ध्यान बंगाल में चल रहे अफगान विद्रोह पर केंद्रित करना पड़ा। अकबर ने देखा कि खान खाना मुनीम खां बंगाल के विद्रोहियों को दबा नहीं पा रहा है तो अकबर ने ईस्वी 1574 में raja todarmat को खान खाना मुनीम खां की सहायता के लिए बंगाल अभियान पर भेज दिया। कुछ समय बाद बादशाह स्वयं भी अपने दो बड़े बेटों के साथ किश्तियों एवं जहाजों में बैठकर बंगाल के लिए चल दिया। उसकी सेना में इतनी सारी नावें एवं जहाज़ थे कि उनसे नदिया का जल ढक गया। मुल्ला बदायूनी ने लिखा है कि जब बादशाह नदी से यात्रा कर रहा था, तब नाविकों ने पक्षियों एवं मछलियों की भाषा में गीत गाए, जिन्हें सुनकर हवा की चिड़ियाँ और जल की मछलियाँ नाचने लगीं। ऐसा दृश्य उत्पन्न हो गया जिसका वर्णन करना असंभव है। मार्ग में प्रत्येक दिन शहंशाह नाव से उतरकर शिकार खेलता तथा रात को लंगर डाला जाता। तब ज्ञान-विज्ञान की चर्चा एवं शायरी की महफिल होती। मुल्ला बदायूनी ने लिखा है कि कुछ दिन बाद बादशाह की नावों का काफिला प्रयाग पहुँचा। इसे उन दिनों इलाहाबाद कहा जाता था, जहाँ गंगा एवं यमुना का संगम होता था। मुल्ला लिखता है कि काफिर लोग इस स्थान को पवित्र मानते हैं। विधर्मी इस स्थान पर आकर पुनर्जन्म पाने के लिए अपने बिना दिमाग वाले सिर आरी के नीचे रख देते हैं। कुछ लोग जीभ को दो हिस्सों में फाड़ देते हैं। कुछ ऊँचे दरख्तों से गहरे पानी में कूदकर जहन्नुम को चले जाते हैं। मुल्ला लिखता है कि अकबर ने प्रयाग में बड़ी इमारत की नींव रखी तथा शहर का नाम इलाहाबाद से बदलकर इलाहाबाद कर दिया। इलाहाबाद से चलकर अकबर पंच पहाड़ी नामक स्थान पर पहुँचा, जो पटना से दो तीन कोस की दूरी पर है। यहाँ पर खान खाना मुनीम खां अकबर की सेवा में उपस्थित हुआ तथा उसने अकबर के समक्ष बहुमूल्य उपहारों के डिब्बे प्रस्तुत किए। यहाँ से अकबर ने खान खाना को गाजीपुर पर हमला करने भेजा, जहाँ का राजा गणपति दो साल से खान खाना को अपने राज्य के निकट फटकने नहीं दे रहा था।
अकबर ने खान खाना मुनीम खां के साथ तीन हज़ार घुड़सवार, पूरे लाव लश्कर एवं हथियारों के साथ नावों में सवार करके भिजवाए। अकबर ने अपने एक अन्य सेनापति खाने आलम को भी बहुत बड़ी सेना मुनीम खां की सहायता के लिए भिजवाई। मुल्ला बदायूनी लिखता है कि इस सेना में घोड़े, घोड़ियाँ एवं इंसान इतनी अधिक संख्या में थे कि वे टिड्डी दल की तरह दिखाई देते थे। खान खाना तथा खाने आलम दोनों ने गाजीपुर को जल एवं थल की तरफ़ से घेर लिया। दोनों तरफ़ से जंग शुरू हो गई। शहंशाह ने स्वयं को पानी वाली जंग के निरीक्षण की तरफ़ अपनी सेनाओं से कुछ दूरी पर रखा। जिस दिन जंग आरंभ हुई, उस दिन बहुत कोहरा था, जिसके कारण अकबर को युद्ध का कोई दृश्य दिखाई नहीं दिया। इसलिए अकबर ने दोपहर बाद अपनी कुछ नावें युद्ध के वास्तविक समाचार लेने के लिए भिजवाईं। उसी दिन खाने आलम ने अफगान नेता फतेह खां बारहा को परास्त कर दिया। इससे गाजीपुर के राजा गणपति की रक्षा पंक्ति टूट गई तथा मुगल सेना ने किले में घुसकर राजा का सिर काटकर अकबर को भिजवा दिया। फतेह खां बारहा का सिर भी काट लिया गया। अकबर ने इन दोनों सिरों को एक नाव में रखकर पटना भिजवा दिया, जहाँ ये सिर बंगाल के सुल्तान दाऊद को भेंट किए गए। अगले दिन अकबर पटना किले की स्थिति का अवलोकन करने के लिए पंच पहाड़ी पर चढ़ा। अफगानों ने मरने तक लड़ने का इरादा करके बंदूकें दागना जारी रखा, जो अकबर के पड़ाव से तीन कोस की दूरी पर थीं। मुल्ला बदायूनी लिखता है कि दाऊद के पास बीस हज़ार घुड़सवार, अनगिनत जंगी हाथी, शक्तिशाली तोपखाना था, किंतु वह अकबर की सेना से पराजित हो गया तथा रात के समय नाव में बैठकर बंगाल की राजधानी गौड़ की तरफ़ भाग गया। उसका प्रधान सहायक श्रीधर, जिसे विक्रमादित्य की उपाधि प्राप्त थी, दाऊद का खजाना एक नाव में रखकर उसके पीछे चला। दाऊद का सेनापति गुजर खां कर्रानी दाऊद के हाथियों को लेकर थल मार्ग से भागा। उसके बहुत से सैनिक डर के मारे दरिया में कूदे और डूबकर मर गए। कुछ सैनिक टुकड़ियों ने पागलों की तरह किले की बुर्ज एवं दीवारों से कूदकर जान दे दी और खाई को लाशों से भर दिया। संकरी तंग गलियों में कुछ आदमी हाथियों के पैरों तले दबकर मर गए।
जब दाऊद खां का सेनापति गुजर खां कर्रानी हाथियों को लेकर नदी पर बने पुल से निकलने लगा तो पुल टूट गया तथा बहुत से लोग नदी में डूबकर मर गए। शाम के समय अकबर को दाऊद के भाग जाने की सूचना मिली। इस पर अकबर ने पटना नगर में प्रवेश किया। अगली कड़ी में देखिए, गंगा किनारे पटना से लेकर थार मरुस्थल के सिवाना दुर्ग तक अकबर का अधिकार हो गया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।